उसके बाद हमारी जो रिक्वेस्ट है सक्सेसफुली सबमिट हो गई। यहाँ पर देख सकते हो OTP has been verified, e KYC updated and PF advance claim form submitted successfully. ये जो वीडियो है ना छोटी है बट काम की जानकारी आप सभी के साथ शेयर करने जा रहा हूं। Namaskar doston, मेरा नाम है pradeep, आप देख रहे हैं technology up। अगर आप एक pf अकाउंट होल्डर हैं और आप अपना एडवांस में या फिर पूरा pf ka paisa निकालने के लिए फॉर्म 1910 सी अप्लाई कर रहे हो, या फिर एडवांस में pf ka paisa निकालने के लिए फॉर्म 31 अप्लाई कर रहे हो, या फिर फॉर्म 10D अप्लाई कर रहे हो, और जब आप लास्ट स्टेज पर आ जाते हो, यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ, स्क्रीन इनेबल कर देता हूँ, ऑन कर देता हूँ, तो जब यहाँ पर ओटीपी मेंशन करके validate OTP and submit claim form पर जैसे क्लिक करते हैं, तो अभी मेरे को, मैं फॉर्म 31 अप्लाई कर रहा था एडवांस में pf ka paisa निकालने के लिए, तो जैसे ही मैंने यहाँ पर ओटीपी मेंशन किया, उसके बाद validate OTP and submit claim form पर जैसे मैंने क्लिक किया, तो यहाँ पर पहले तो थोड़ा सा जो है ना घूमता रहा, online claim request is submitted at portal. मैंने सोचा भाई क्लेम की रिक्वेस्ट अब जो है सक्सेसफुली सबमिट हो जाएगी। थोड़ी देर घूमता रहा, घूमता रहा, घूमता रहा, उसके बाद जो है मेरे को एरर मैसेज आ गया कुछ इस तरह से, unable to reach C I D R servers U R L seven and इस तरह का मैसेज आ गया, प्लीज ट्राई अगेन लेटर। तो भाई मैंने दोबारा से जो है यहाँ पर ओटीपी मेंशन किया और validate OTP and submit claim form पर मैंने क्लिक किया, बट फिर भी जो प्रॉब्लम ठीक नहीं हुई। उसके बाद यहाँ पर दोबारा से एरर मैसेज आ गया, log failed, please retry with valid request. तो अगर आपको भी कुछ इस तरह का एरर मैसेज आ जाता है तो ये एक टेक्निकल प्रॉब्लम है, इसका समाधान क्या है मैंने अभी मैं आपको दिखा देता हूं। तो मेरे को ये जो इस तरह के एरर मैसेज मेरे को जब आए ना, तो फिर मैंने क्या किया, मैंने रीसेंड ओटीपी का ये जो ऑप्शन है इस पर दोबारा क्लिक किया और दोबारा क्लिक करके दोबारा से मैंने ओटीपी मंगवा लिया। जब दोबारा से आधार कार्ड के साथ जो मोबाइल नंबर लिंक रहता है उस पर जब ओटीपी आया तो यहाँ पर मैंने ओटीपी मेंशन किया और जैसे यहाँ पर मैंने ओटीपी मैंने मेंशन किया उसके बाद validate OTP and submit claim form पर मैंने जैसे ही क्लिक किया उसके बाद हमारी जो रिक्वेस्ट है सक्सेसफुली सबमिट हो गई। यहाँ पर देख सकते हो OTP has been verified, e KYC updated and PF advance claim form submitted successfully. तो ये वीडियो बनाने का मेरा मतलब ये है कि अगर आप में से किसी भाई बहन को अगर कुछ इस तरह का एरर मैसेज आता है, अगर आप PF advance form 31 apply कर रहे हो या फिर पूरा pf ka paisa निकालने के लिए फॉर्म 1910 सी अप्लाई कर रहे हो, तो आपको घबराना नहीं है। ये एक छोटी मोटी जो है टेक्निकल प्रॉब्लम है, इनकी वेबसाइट पर चलती रहती है। तो आपको क्या करना है, जो मैंने आपको तरीका बताया है, एक दो बार आपको जो है ओटीपी मेंशन करके सबमिट करनी है रिक्वेस्ट। अगर फिर भी एरर मैसेज आ जाता है तो रीसेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, दोबारा से ओटीपी मंगवाइए और फिर जब ओटीपी आ जाए मेंशन करके रिक्वेस्ट सबमिट करेंगे तो सक्सेसफुली रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी। और यहाँ पर मैं आपको दिखा भी देता हूँ, आज मैंने ट्राई किया था, यहाँ पर देखो क्लेम की रिक्वेस्ट सबमिट हो गई है और आज है यहाँ पर 27 अप्रैल 2024 दोपहर के चार बजकर, शाम के चार बजकर चौबीस मिनट पर मैंने जो है रिक्वेस्ट सबमिट करी है। और यहाँ पर मैं जाकर भी दिखा देता हूँ, ट्रैक क्लेम स्टेटस के ऑप्शन पर क्लिक करके यहाँ पर देख सकते हो फॉर्म 31 हमने अप्लाई किया 27 अप्रैल 2024 को शाम को चार बजकर तेईस मिनट पर रिक्वेस्ट सबमिट करी थी। तो ये वीडियो बनाने का मेरा मतलब यही है, यही जानकारी आप सभी के साथ शेयर करनी थी कि अगर आपको भी कुछ इस तरह का एरर मैसेज आ जाता है तो टेंशन नहीं लेना, घबराना नहीं है कि भाई यार मेरा क्लेम क्यों नहीं सबमिट हो रहा, क्या दिक्कत आ गई, अब क्लेम कब सबमिट करूंगा। तो सिंपल एक दो बार ट्राई कीजिए, नहीं होता तो दोबारा से ओटीपी मंगवाइए और जो ओटीपी जब दोबारा से आ जाए मेंशन करके रिक्वेस्ट सबमिट कर दीजिए। अगर फिर भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो यूएएन मेंबर पोर्टल को जो एक बार लॉग आउट कीजिए या फिर होम के ऑप्शन पर क्लिक करके दोबारा से जो है जो फॉर्म अप्लाई करते हैं, जो स्टेप हम फॉलो करते हैं वो करेंगे तो आपका जो क्लेम है 101% जो है सबमिट हो जाएगा। बाकी अगर आप किसी भी तरीके का कोई भी एरर नहीं चाहते, आप चाहते हो कि भाई मैं 2-3 मिनट में क्लेम सबमिट कर दूं, कोई भी एरर ना आए, तो आपको एक तरीका बताता हूं। तरीका ये है, रात के 8 बजे के बाद आप ट्राई कीजिए, कोई भी एरर नहीं आएगा। 8-9 बजे के बाद ट्राई करेंगे ना और भाई स्मूथ जो है ना रिक्वेस्ट सबमिट हो जाएगी, किसी भी तरीके का कुछ भी एरर आपको नहीं आएगा। ये मैंने ट्राई किया है, पिछले 4-5 दिन से मैंने क्लेम के लिए रिक्वेस्ट सबमिट करी थी तो कोई एरर नहीं आया। दिन में कुछ एरर मैसेज आ जाएगा, वेबसाइट भी थोड़ी स्लो चलेगी, बट रात के 8 बजे के बाद अप्लाई करेंगे ना, कोई भी वेबसाइट, वेबसाइट भी नहीं स्लो चलेगी, मक्खन की तरह चलेगी, ना ही कोई एरर मैसेज आएगा। तो ये एक जानकारी शेयर करनी थी जिससे कि आप सभी pf मेंबर्स को भी पता रहे, और मेरी कोशिश भी यही रहती है कि आप सभी को जो है चैंपियन बना दो pf का। तो बस आज की वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं। जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। मिलते जल्द एक और नई जानकारी के साथ, अपना ख्याल रखेगा। बाय बाय, टेक केयर।